Welcome to my channel. आज यहाँ पे हम placket के ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। यहाँ पे हम तीन साल के बच्चे का कुर्ता का कटिंग कर लिए हैं और यहाँ इसके सेंटर में हम कट लगाए हैं। इसकी जो लंबाई है वो साढ़े सात इंच है। अब यहाँ पे हम एक पट्टी लिए हैं जिसके ऊपर हम पेस्टिंग पेपर अटैच किए हैं। इसकी चौड़ाई चार इंच है और इसकी लंबाई दस इंच है। अब इस पट्टी के सेंटर पे हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। इस पट्टी के तीन साइड में हाफ इंच की फोल्डिंग करके हम सिलाई कर लेंगे। ये ऊपर का हिस्सा हम छोड़ देंगे क्योंकि ये हमारा कॉलर में जाएगा। अब इस तरीके से पट्टी के राइट साइड के ऊपर हम अपना कुर्ते का राइट साइड रखेंगे और इसके सेंटर को हम बराबर से एक दूसरे के साथ मिलाएंगे। यहाँ से यहाँ तक हम पूरे में सिलाई कर लेंगे। सबसे पहले हम पिन लगा के इसे सिक्योर कर लेंगे और उसके बाद इसके ऊपर स्टिच लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम क्वार्टर इंच की मार्जिन छोड़ते हुए पूरे में सिलाई कर रहे हैं। अब यहाँ से इस तरीके से पट्टी को हम सेंटर से कट कर लेंगे। यहाँ पे हम नॉचेस लगा लेंगे दोनों साइड में। अब ये जो मेरा पेस्टिंग पेपर वाला पट्टी है इसे हम कुर्ते के रॉन्ग साइड में पलट देंगे। यहाँ पे हम पोटली बटन्स लगाने के लिए मार्किंग करेंगे। ऊपर से हाफ इंच छोड़ देंगे जो कि हमारा कॉलर में जाएगा। यहाँ पे हम पौने एक इंच की मार्किंग कर लेंगे यहाँ पे, ताकि हम पोटली बटन लगा सकें। अब इस तरीके से हम अपना बटन लगाएंगे और यहाँ किनारे में हम सिलाई करते हुए जाएंगे। ये जो बटन का मेरा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम इस तरीके से ट्रिम कर लेंगे। यहाँ पे हम डोरी बनाए हैं और इसको हम तीन इंच की लंबाई में कट कर लेंगे। placket के दूसरे साइड में हम पोटली के बराबर में अपनी डोरी के लिए निशान लगा लेंगे। ये जो मेरा तीन इंच का डोरी था उसे हम हाफ में फोल्ड करेंगे और ठीक पोटली के बराबर में हम इस तरीके से अंदर की तरफ रखते हुए इस पर सिलाई कर लेंगे।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। यहाँ पे हम एक पट्टी लेंगे जिसकी लंबाई साढ़े दस इंच है और इसकी चौड़ाई साढ़े तीन इंच है। इस तरीके से हम इसे फोल्ड कर देंगे। इसका जो ओपन एरिया है वो अंदर की तरफ होगा और इसे पोटली के नीचे की तरफ हम रखते हुए ऊपर में टॉप स्टिच लगा लेंगे। यहाँ पे हम एक और पट्टी लेंगे, इसकी लंबाई साढ़े नौ इंच है और इसकी चौड़ाई साढ़े तीन इंच है। इसे भी इस तरीके से हम हाफ में फोल्ड कर देंगे। अब पट्टी का जो मेरा क्लोज एरिया है इस तरीके से हम अपने placket को उसके ऊपर रखेंगे ताकि वो मेरे डोरी के ठीक नीचे बराबर में आए और फिर इसके ऊपर हम इस तरीके से टॉप स्टिच कर लेंगे। तो ये मेरा placket बन के तैयार हो गया है। इसके बाद हम अपना बाकी का प्रोसेस कर लेंगे, यानी कि शोल्डर जॉइन करके हम कॉलर लगा लेंगे।